नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। 2024 लोकसभा चुनाव को देखते हुए जहां तमाम पार्टियां रणनीति बनाती हुई नजर आ रही हैं, जहां तमाम पार्टियों के तहत अगर गठबंधन की बात की जाए तो एक तरफ इंडिया गठबंधन है तो दूसरी तरफ एनडीए है। दोनों अपनी बैठकों के जरिए ये कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं कि कैसे लोकसभा का चुनाव जीता जा सके। आज जहां इंडिया गठबंधन की बैठक है तो वहीं भारतीय जनता पार्टी की भी बड़ी बैठक आज होने वाली है। सबसे ज्यादा चर्चित भारतीय जनता पार्टी की बैठक नजर आ रही है कि इसमें तमाम लोगों को यहाँ पर बुलाया गया है। अब ऐसे में आपको बता दें कि यहाँ पर जिस तरीके से बैठक आयोजित की जा रही है, इसमें BJP के बड़े-बड़े नेताओं को बुलाया गया है, वरिष्ठ नेताओं से चर्चा की जाएगी। लेकिन कुछ ऐसे वरिष्ठ नेता भी मौजूद हैं जो भारतीय जनता पार्टी से नाराज नजर आ रहे हैं। दरअसल जानकारी के अनुसार बता दें कि राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री और वरिष्ठ BJP नेता vasundhara raje को आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर चर्चा करने के लिए आयोजित पार्टी बैठक में बुलाया गया था। लेकिन लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर चर्चा करने के लिए की जा रही बैठक में vasundhara raje शामिल नहीं हुई। सूत्रों के मुताबिक राजे अपनी बहू की बीमारी के कारण यहां एक होटल में आयोजित बैठक में नहीं पहुंची। बैठक में राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा, राज्य BJP इकाई के अध्यक्ष CP Joshi, राजस्थान प्रभारी अरुण सिंह, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन राम मेघवाल सहित तमाम अन्य नेता मौजूद नजर आए, लेकिन vasundhara raje की मौजूदगी देखने को नहीं मिली। कैबिनेट मंत्री जोगाराम पटेल ने कहा, BJP हर चुनाव को जीतने के रूप में लेती है। हम इस बार 24 की 24 सीटें जीतने की बात वो एक राज्य में करते हुए नजर आए और राजस्थान में 25 की 25 लोकसभा सीटें जीतने के दावे वो यहाँ पर करते हुए दिखाई दिए। अब देखना होगा कि राजस्थान में हुई बैठक के बाद जिस तरीके से vasundhara raje ने दूरी बनाई है, अब देखना होगा कि क्या vasundhara raje के ये कदम बागी तेवरों के रूप में देखे जाएंगे, क्या vasundhara raje की नाराजगी भारतीय जनता पार्टी झेल पाएगी।